हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online ITI पर। स्टूडेंट, आज की वीडियो में हम भारतीय जल सेना की लेटेस्ट निकली हुई Apprenticeship की आपको जानकारी देने वाले हैं, जो कि फिलहाल निकली हुई है naval ship repair yard Karwar Karnataka और नेवल एयरक्राफ्ट यार्ड गोवा में। स्टूडेंट, इस वैकेंसी की संपूर्ण डिटेल आज की वीडियो में आपको मिलेगी, तो बिना देर के शुरू करते हैं आज की वीडियो को। और सबसे पहले बात करते हैं इस वैकेंसीज में, इस वैकेंसी में जो रिक्त पद है उनकी। तो जैसा कि स्क्रीन पर अभी आपको नजर आ रहा होगा, सबसे पहले बात करते हैं vacancy at naval ship repair yard Karwar में। करवर में, में जो वैकेंसी है शिप रिपेयर यार्ड में, वहां पर कितने रिक्त पद हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कारपेंटर ट्रेड के लिए। कारपेंटर ट्रेड के चौदह पद हैं, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के पंद्रह पद हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक के उन्नीस पद हैं, फीटर ट्रेड के अट्ठारह पद हैं। इसी तरीके से information and communication technology maintenance के चार पद हैं, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के नौ पद हैं, मशीनिस्ट के चार हैं, मैकेनिकल डीजल के चौदह, मैकेनिक मशीन टूल मेंटेनेंस के नौ हैं, मैकेनिक मोटर व्हीकल के चार है, mechanic R E F and A C के पाँच है, पेंटर के चार है, प्लम्बर के नौ है, शीट एंड मेटल वर्कर के ग्यारह है, टेलर के दो हैं, वेल्डर एंड वेल्डर में गैस एंड इलेक्ट्रिक के नौ पद है। टोटल एक सौ पचास पदों पर नरवर जो शिप रिपेयर यार्ड है वहां पर वैकेंसी निकाली हुई है। इसी तरीके से vacancy at naval aircraft yard Goa, Goa में जो नेवल एयरक्राफ्ट यार्ड है वहां पर जो वैकेंसी है वो carpenter, computer operator and program assistant, electrician, electronic mechanic, fitter, information communication technology system maintenance, instrument mechanic, machinist, plumber, painter, sheetal sheet metal worker, welder इत्यादि पदों पर वैकेंसी निकली हुई है। अब यहाँ पर आप ध्यान दें कि जो गोवा में जो नेवल एयरक्राफ्ट यार्ड है वहां पर टोटल तीस पदों पर वैकेंसी निकाली गई है और हर ट्रेड में मैक्सिमम पांच पद हैं। ठीक है, आगे बात करते हैं इस वैकेंसी के लिए एलिजिबिलिटी की कंडीशंस की। तो शुरुआत करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से। इस वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट्स के टेंथ में पचास प्रतिशत या उससे अधिक अंक होना जरूरी है। साथ ही आईटीआई की जो उनकी संबंधित ट्रेड है उसमें भी उनके पैंसठ प्रतिशत से अधिक अंक होना जरूरी है, तभी वो इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो टेंथ में पचास प्रतिशत और आईटीआई में सिक्सटी फाइव परसेंट से अधिक अंक होने पर ही आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाएंगे। अगर बात करें एज की, तो एक अप्रैल दो हज़ार तेईस तो, आ, को कैंडिडेट की मिनिमम एज चौदह वर्ष और अधिकतम एज इक्कीस वर्ष होना अनिवार्य है, तभी आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यानी एक अप्रैल दो हज़ार दो और इकतीस मार्च दो हज़ार नौ के बीच में पैदा हुए कैंडिडेट्स ही इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस वैकेंसी में जो एससी कैंडिडेट्स हैं, एसटी कैंडिडेट्स हैं, उनको पाँच वर्ष का रिलैक्सेशन दिया गया है। साथ ही दो वर्ष का रिलैक्सेशन नेवल जो हेडक्वार्टर है उसके स्पेशल रिकमेंडेशन पर दिया जाएगा। इस वैकेंसी में आपका फिजिकल टेस्ट भी होगा, जिसकी जो क्वालिफिके जो क्राइटेरिया है एलिजिबिलिटी का वो यहाँ पर दिया हुआ है। हाइट मिनिमम एक सौ पचास सेंटीमीटर होनी चाहिए और वेट जो है वो 45 केजी से मिनिमम नहीं होना चाहिए। साथ ही जो चेस्ट का एक्सपेंशन है वो पाँच सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। अगर बात करें आगे क्वालिफिकेशन में तो कैंडिडेट जिन्होंने पहले, इससे पहले कोई Apprenticeship की हुई है जो कि Apprenticeship एक्ट उन्नीस सौ इकसठ के रजिस्टर के अंडर थी, तो वो इस वैकेंसी के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। यानी इस वैकेंसी के लिए वही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने इससे पूर्व में कहीं कोई Apprenticeship नहीं की हो। ठीक है, स्टाइपेंड की अगर बात करें तो इस वैकेंसी के लिए जो कैंडिडेट्स काम करेंगे उनको दो वर्ष की अगर ट्रेड में अगर आपने आईटीआई की है तो आपको आठ हज़ार पचास रुपये पर महीने का स्टाइपेंड दिया जाएगा। और अगर आपने एक वर्ष की ट्रेड वाली आईटीआई की है और उसी पद, उन्हीं पदों के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपको सतहत्तर सौ रुपये प्रति माह का स्टाइपेंड दिया जाएगा। ठीक है, आगे बात करते हैं इस वैकेंसी में अप्लाई करने के प्रोसेस की। तो इस वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट को सबसे पहले Apprenticeship India dot O R G पर रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के पश्चात कैंडिडेट की Apprenticeship प्रोफाइल क्रिएट हो जाएगी। इस Apprenticeship प्रोफाइल की आपको प्रिंट निकलवा लेनी है और प्रिंट निकलवाने के बाद आपको आपकी टेंथ की मार्कशीट की अटेस्टेड कॉपी, आपके आईटीआई की मार्कशीट की अटेस्टेड कॉपी, आपके जो कैटेगरी सर्टिफिकेट यानी जाति प्रमाण पत्र है उसकी अटेस्टेड कॉपी, अगर आपको किसी प्रकार की कोई डिसेबिलिटी यानी विकलांगता है तो उसके प्रमाण पत्र की अटेस्टेड कॉपी आपको इसके साथ लगा देनी है। साथ ही अगर आपके माता पिता में से कोई नेवल सर्विस, आर्म फोर्सेज या डिफेंस सर्विस में है तो उसका भी सर्टिफिकेट आपको लगा देना है। इसके अलावा यहाँ पर एक सर्टिफिकेट ऑफ अंडरटेकिंग अंडरटेकिंग दी हुई है जो कि आपको इस वैकेंसी के एडवर्टाइजमेंट में मिल जाएगा। इसकी प्रिंट निकलवा कर आपको इसको कंप्लीट फिल करके आपकी जो चॉइस है कि आप किस वैकेंसी में अप्लाई करना चाहते हैं, naval ship repair yard Karwar के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या फिर नेवल एयरक्राफ्ट यार्ड गोवा के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, इसके अंडरटेकिंग का फॉर्म आपको प्रिंट निकलवा के इसके साथ अटैच कर देना है। और ये जो सारे डॉक्यूमेंट मैंने आपको बताए हैं ये सब आपको by post the officer in charge dockyard apprenticeship school naval ship repair yard naval base Karwar Karnataka पर आपको 20 नवंबर 2022 से पहले पोस्ट कर देने हैं। ठीक है, आपको बाय पोस्ट भेजने हैं। 20 नवंबर इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करने की लास्ट डेट है, उससे पहले ही आपको पोस्ट कर देने हैं, क्योंकि पोस्ट करने का प्रोसेस आप सबको पता है ये टाइम लगा सक, लग सकता है इसमें। अब बात करते हैं इस वैकेंसी के लिए सिलेक्शन के प्रोसीजर की। तो इस वैकेंसी में अप्लाई करने के बाद आप लोगों को जितने कैंडिडेट अप्लाई करेंगे उनमें से शॉर्टलिस्ट किया जाएगा बच्चों को उनकी टेंथ की और आईटीआई की परसेंटेज के आधार पर। जो कैंडिडेट लास्ट में शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे उन कैंडिडेट्स का एक रिटन एग्जाम होगा और बाद में उसका इंटरव्यू होगा। इस रिटन एग्जाम और इंटरव्यू की जो डेट है वो फरवरी 2023 संभावित है। और जो रिटन एग्जाम है ये ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आएंगे इसमें, और इसका जो सिलेबस होगा उसमें गणित, जनरल साइंस और जनरल नॉलेज से संबंधित प्रश्न आएंगे। मेरिट लिस्ट इस एग्जाम के बाद प्रिपेयर होगी। Final merit list, final merit list में जो कैंडिडेट सिलेक्ट होंगे उनका एक फिजिकल टेस्ट होगा। फिजिकल टेस्ट में क्लियर कर लेने के बाद बच्चों को फाइनली ज्वाइनिंग लेटर इश्यू कर दिए जाएंगे, जो कि उनकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर प्राप्त होंगे। आप सभी को जो जो जानकारी है इस वैकेंसी से संबंधित, चाहे उनके एग्जाम की इन्फॉर्मेशन हो चाहे आपके इंटरव्यू की इन्फॉर्मेशन हो, वो आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर ही आपको मिलेगी। तो स्टूडेंट, इस वैकेंसी से संबंधित मैंने मोटी मोटी इन्फॉर्मेशन आपको दे दी है। अगर आप ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जो ये पीडीएफ है ये चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने का लिंक आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इसी तरीके की वैकेंसीज की, आईटीआई से जुड़ी इन्फॉर्मेशन की अगर आप जानकारी चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और आई बटन प्रेस कर दें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में। Take care.